Hello students, Unit-3 के हम ऑलरेडी 3 लेक्चर्स पढ़ चुके हैं जिसमें हमने मोमेंट, Kurtosis और Skewness को हमने कवर किया है। आज हम जो लेक्चर नंबर 4 में मैं जो प्रॉब्लम लेने जा रही हूँ वो इन तीनों टॉपिक पर बेस्ड है और ये प्रॉब्लम हमारे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स हैं। तो अगर आपने 3 वीडियो इससे पहले के नहीं देखे हैं तो इन तीनों वीडियो को ध्यान से देखें, क्योंकि इस वाले वीडियो के अंदर जस्ट प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है ये मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। तो यहाँ मैं आप, अ, फर्स्ट प्रॉब्लम ले रही हूँ। The following table represent the height of a batch of 100 student. Find the, uh, central moments and calculate Kurtosis. तो देखिए यहाँ डेटा हमें गिवन है, हाइट गिवन है इन सेंटीमीटर्स में और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमें गिवन है। उसने हमसे कहा कि सेंट्रल Moments फाइंड आउट करिए। तो सेंट्रल Moments इसका मीनिंग क्वेश्चन में वो आपसे म्यू आर की वैल्यू पूछ रहा है। एंड Kurtosis, Kurtosis अगर हमें निकालना है तो इसका कोफिशिएंट कार्ल पियर्सन कोफिशिएंट हमें बीटा 2 कैलकुलेट करना होगा। ये क्वेश्चन हमारा 2018 में आया है, तो इस टाइप की प्रॉब्लम बताना बहुत ज़रूरी था, इसलिए ये वीडियो स्पेशली शूट किया है। तो देखिए यहाँ हम काम कैसे करेंगे। सेंट्रल मोमेंट की बात करी तो मैंने सबसे पहले सेंट्रल मोमेंट के यहाँ कुछ फॉर्मूले लिखे हैं। तो यहाँ मेरे पास जो आपके पास म्यू वन है, यहाँ ये चीज़ गड़बड़ लिखी है, दिस इज़ आपके पास जो म्यू वन की वैल्यू यहाँ पर हम लेते हैं। म्यू वन आप सबको पता है कि म्यू वन की वैल्यू हमारे पास क्या आती है, ज़ीरो आती है। First central moment mu one is always zero. Mu two आपके पास क्या होगा, summation of F I X I minus X bar का whole square by summation of F I. Meaning जितना भी डेविएशन है वो हम मीन से लेते हैं, जब भी हम इसको सेंट्रल मीन कहते हैं। उसके बाद म्यू थ्री की अगर हम बात करें तो mu three summation of F I X I minus X bar whole power three by summation of F I, और म्यू फोर में यहाँ पावर आपके पास 4 आ जाएगी divided by summation of F I. This is central mean. और इसी के साथ हमने एक रॉ Moments पढ़े थे। रॉ Moments जो आपके पास होते हैं ये किसी आर्बिट्री नंबर के अबाउट होते हैं। तो म्यू वन डैश हम कैसे निकालते हैं कि अगर हमने कोई आर्बिट्री नंबर सेलेक्ट कर लिया ए, ये मेरे पास आर्बिट्री नंबर है, तो फॉर्मूला बनता है summation F I X I minus A upon summation F I. Mu two dash निकालना है पावर 2 हो जाएगी, म्यू थ्री डैश निकालना है पावर 3 हो जाएगी, म्यू फोर डैश निकालना है पावर 4 हो जाएगी। तो और हमने इसके बाद जो हमने वीडियो में पढ़ा था वो हमने रिलेशंस भी पढ़े हैं। ये रिलेशंस जो हम यहाँ इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में मैं यूज़ करने जा रही हूँ, ये रिलेशन मेरे होंगे mu R and mu R dash में रिलेशन। अब देखिए उसने सेंट्रल मोमेंट पूछा है, ये मेरे क्वेश्चन की कॉम्प्लेक्सिटी पर डिपेंड करता है कि मैं काम कैसे करती हूँ। या तो मैं इस पूरे सीरीज़ का जो आपको सीरीज़ दी है इस पूरे सीरीज़ का मीन निकाल लूँ और डायरेक्ट फॉर्मूले में ये अप्लाई करती जाऊँ।
दूसरा मेरे पास ऑप्शन है कि मैं एक इसमें से आर्बिट्री पॉइंट अपने मन से सेलेक्ट कर लूँ और डायरेक्टली मैं फॉर्मूले अप्लाई करती जाऊँ, दिस फॉर्मूले जो आपको यहाँ दिए गए हैं, और उसके बाद मैं रिलेशंस का यूज़ करूँ और रिलेशन की हेल्प से मैं इजीली म्यू आर की वैल्यू फाइंड आउट कर सकती हूँ। तो देखिए क्वेश्चन करने का मैं आपको यहाँ तरीका सिखाने जा रही हूँ कि मैंने इस क्वेश्चन को किस तरीके से किया है, क्योंकि मुझे कैलकुलेशन सिंपल करनी है। तो सबसे पहले मैंने दो कॉलम बनाए, ये आपके पास एक्स है और ये आपके पास फ्रीक्वेंसी गिवन है। तो मैं अपने टेबल में दो कॉलम ऐड कर रही हूँ। फर्स्ट कॉलम मेरा हाइट मीनिंग एक्स के कॉरस्पॉन्डिंग है, दूसरा कॉलम मेरा एफ फ्रीक्वेंसी के कॉरस्पॉन्डिंग है। तो एक्स के कॉरस्पॉन्डिंग जो आपके पास कॉलम है, जो इसकी एंट्री है 59, 61, 63, 65, तो ये एंट्री मैं यहाँ पुट करती हूँ। This is 59, 61, 63। Next entry मेरे पास है 65, 67, 69, 71, 73 एंड 75। ये मेरे पास कॉलम ऑफ एक्स आ गया। अब क्वेश्चन में आपको इसकी फ्रीक्वेंसी दिखाती हूँ। फ्रीक्वेंसी 0, 2, 6, 20, 40, ये हम यहाँ पुट कर रहे हैं। This is 0, 2, 6, 20, 40। Next frequency है मेरी 20, 8, 2, 2। ये डेटा मुझे गिवन है और मुझे सेंट्रल Moments रिक्वायर्ड है। अब सेंट्रल Moments अगर रिक्वायर्ड है, तो पहला तरीका जो मैंने आपको अभी बताया कि मैं इसका क्या निकाल लूँ, मीन निकाल लूँ। तो मीन से तो मैंने आपको बहुत से क्वेश्चन करा दिए हैं मीन निकाल के। चाहे तो आप इस क्वेश्चन को मीन से अटैम्प्ट कर सकते हैं, और मीन से अगर अटैम्प्ट करना चाहते हैं तो इस सीरीज़ का आप मीन निकाल लें, summation of F I X I upon summation of F I, और सारे डेविएशन आप इस मीन से निकालते जाएँ। लेकिन मैं इस अप्रोच को ना लेते हुए मैं जो यहाँ पर अप्रोच लेने जा रही हूँ, मेरी अप्रोच है कि मैं एक आर्बिट्री पॉइंट के अबाउट सारे Moments कैलकुलेट करूँगी और उसके थ्रू मैं म्यू आर की वैल्यू फाइंड आउट करूँगी। तो ये आपकी चॉइस है कि आप क्वेश्चन को कैसे अटैम्प्ट करना चाहते हैं। मुझे कैलकुलेशन सिंपल बनानी है, इसलिए मैं आर्बिट्री पॉइंट सेलेक्ट कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ जो मैंने आर्बिट्री पॉइंट सेलेक्ट किया, मैंने एक मिड वैल्यू सेलेक्ट कर ली। तो मैं यहाँ पर एक मिड वैल्यू सेलेक्ट कर रही हूँ, दिस इज़ 67। तो मैंने अपने क्वेश्चन में ले लिया एक्स माइनस ए, मीनिंग मैं लेने जा रही हूँ एक्स माइनस सिक्सटी सेवन। तो ये मेरे पास हो गया एक्स माइनस सिक्सटी सेवन, ए मैंने 67 सेलेक्ट किया। तो अगर मेरे पास 67 ए है तो मैं यहाँ पर एक्स माइनस एक्स है आपके पास 59 माइनस 67, तो ये आपके पास वैल्यू आ गई माइनस का 8। नेक्स्ट आप 61 minus 67, this is minus का 6, 63 minus 67, this is minus का 4, 65 माइनस 67, This is minus का two, sixty seven minus sixty seven zero, sixty nine minus sixty seven is two, seventy one minus sixty seven is four, seventy three minus sixty seven is six and seventy five minus sixty seven is eight. तो मेरे पास एक कॉलम फॉर्म होके आ गया जो सिंपल से नंबर है। तो ये मेरे पास x माइनस ए बन गया। अब कभी-कभी क्वेश्चन जो हमारे पास आता है, कैलकुलेशन हमारी थोड़ी टफ होती जाती है, तो इसी क्वेश्चन में एक मेथड सिखा रही हूँ कि ये जो मेरे पास कॉलम है eight six four two zero two four six eight, ये सारे के सारे नंबर एक पर्टिकुलर नंबर से डिवाइड हो सकते हैं। तो अगर कैलकुलेशन को और भी सिंपल बनाना है तो आप इस कैलकुलेशन को और भी सिंपल बना सकते हैं। तो यहाँ एक वेरिएबल लेट कर लीजिए u equals to x minus sixty seven की जो भी वैल्यू आई उसे डिवाइड मैं करने जा रही हूँ टू से। तो minus eight by two, this is minus four, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, four. मेरी कैलकुलेशन और भी सिंपल हो गई, ये सिंपल हो गई। अब फॉर्मूले में कैसे चेंज करना है ये मैं आपको समझाऊंगी कि फॉर्मूला आगे मैं कैसे चेंज करूँगी। तो नेक्स्ट कॉलम मैं यहाँ पर बनाने जा रही हूँ एफ यू, क्योंकि मुझे Moments निकालने हैं। नेक्स्ट एफ यू का स्क्वायर, थर्ड मोमेंट चाहिए एफ यू का क्यूब, और फोर्थ अगर मुझे चाहिए एफ यू की पावर फोर, मुझे ये रिक्वायर्ड है। तो सबसे पहले एफ यू, तो एफ यू पर हम आते हैं। एफ यू की वैल्यू देखिए कहाँ से मिलेगी, दिस इज़ एफ और दिस इज़ यू, दोनों की मल्टीप्लाई कर दी zero, minus three and two, this is minus का six, minus two into six minus का twelve, minus one into twenty, this is minus का twenty, zero, one into twenty, this is twenty, eight into two, this is sixteen, three into two, this is six and four into two, this is equals to eight. अब इसी तरीके से एफ यू स्क्वायर मुझे निकालना है। तो देखिए एफ यू तो आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं, इस एफ यू में एक यू से मल्टीप्लाई और कर दें तो zero into minus four, this is zero, या यू का स्क्वायर और एफ की मल्टीप्लाई करते जाएं तो ये मेरे पास जो कॉलम बनेगा this is eighteen, twenty four, this is twenty, zero, twenty, eighteen and thirty two. ये आपके पास आ गया एफ यू स्क्वायर। अब हमारे पास यहाँ पर हम एफ यू स्क्वायर तक वैल्यू लेकर आ चुके हैं। अब मुझे चाहिए एफ यू क्यूब। तो देखिए एफ यू स्क्वायर का कॉलम तो आप ऑलरेडी बना चुके हैं, इस कॉलम के अंदर एक यू से मल्टीप्लाई और कर दें तो एफ यू क्यूब का कॉलम प्रिपेयर हो जाएगा। तो zero into minus four zero, eighteen into minus three, तो ये आपके पास हो जाएगा माइनस का fifty four, twenty four minus two minus का forty eight, twenty into minus one, this is आपके पास ये बन गया माइनस का twenty, zero into zero this is zero, twenty into one ये आपके पास बन जाता है twenty, and thirty two into two this is sixty four, and eighteen into three This is fifty four and thirty two into four, ये आपके पास आ गया वन ट्वेंटी एट। नेक्स्ट अब आप देखिए एफ यू की पावर फोर बनाना है। एफ यू क्यूब आप ऑलरेडी बना चुके हैं, तो इस कॉलम के अंदर एक यू से मल्टीप्लाई कर दें तो ज़ीरो इंटू माइनस फोर, फिर से zero minus fifty four minus three, ये वैल्यू मेरे पास पॉजिटिव आ जाएगी। This is one sixty two. तो माइनस का फोर्टी एट और माइनस का टू से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन्टी सिक्स, ये आपके पास बन गया twenty zero. Next twenty, one twenty eight और नेक्स्ट वैल्यू आ गई one sixty two and five one two. अब इनके सारे समेशन निकाल लीजिए। तो summation of F U square की अगर बात करूँ तो इनको एडिशन कर लें, कैलकुलेटर सबके पास होगा। This is one one zero zero and one forty four. F U square आपके पास आ जाएगा वन सिक्सटी फोर और अगर मैं इनका एडिशन कर दूं तो मेरे पास ये वैल्यू ट्वेल्व आ जाएगी। और समेशन एफ भी निकाल लेते हैं तो समेशन एफ की वैल्यू आपके पास आ गई हंड्रेड। तो आपने इस तरह से टेबल फॉर्म कर ली। तो यू मेरी चॉइस था, ये जो यू है ये मेरी चॉइस थी कि मैं अपनी कैलकुलेशन को और सिंपल बनाऊँ। तो आप क्वेश्चन को किसी भी तरीके से कर सकते हैं, मीन से कर सकते हैं, एक्स माइनस सिक्सटी सेवन लेके कर सकते हैं। मैंने डिवाइड बाई टू भी कर दिया। अब जैसे मैंने डिवाइडेड बाय टू किया तो मेरे फॉर्मूले में क्या चेंजेस होंगे, तो सबसे पहले देखिए मैंने एक आर्बिट्रेरी नंबर यहाँ सेलेक्ट किया है सिक्सटी सेवन। मैं इसके अबाउट क्या निकालने जा रही हूँ, सारे Moments निकालने जा रही हूँ। तो जो मेरे पास फर्स्ट फॉर्मूला होगा वो म्यू वन डैश होगा। तो म्यू वन डैश में क्या लिखूँगी, summation of F I X I minus का sixty seven divided by summation of F I. ये होना चाहिए मेरे पास formula mu one dash. But मैंने यहाँ पर एक फॉर्म किया कि x माइनस सिक्सटी सेवन तो मैंने लिया, लेकिन मैंने इसे डिवाइड किससे किया, टू से डिवाइड किया है। तो इसी फॉर्मूले को हम किस तरह से कन्वर्ट करेंगे, तो म्यू वन डैश ये आपके पास आ गया summation of F I X minus sixty seven by two, meaning इसकी जगह मैंने यू लिखा divided by summation of F I divided by two है तो मल्टीप्लाई बाय टू भी करना होगा इंटू टू। तो म्यू वन डैश का मेरा ये फॉर्मूला बन गया, मतलब मैंने जिससे डिवाइड किया उससे मैंने यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया। इसी तरीके से मेरे पास म्यू टू डैश होगा, तो म्यू टू डैश मेरे पास सिंपल फॉर्मूला आना चाहिए था summation of F I X I minus sixty seven का whole square divided by summation of F I. But ये फॉर्मूला अब मैंने क्या कन्वर्ट कर दिया म्यू टू डैश, तो समेशन ऑफ एफ आई यहाँ मैंने यू स्क्वायर लिया है divided by summation of F I, तो यू स्क्वायर लिया है, इसका मीनिंग टू से डिवाइड किया था तो टू के स्क्वायर से मुझे मल्टीप्लाई करना होगा। म्यू थ्री डैश मेरे पास फॉर्मूला बनना था summation of F I X I minus sixty seven का whole cube divided by summation of F I, लेकिन मैंने टू से डिवाइड किया तो मेरा फॉर्मूला यहाँ चेंज हो गया summation of F I U cube divided by summation of F I. Two से डिवाइड था, क्यूब की बात कर रही हूँ तो टू क्यूब से multiply. Similarly mu four dash मेरे पास फॉर्मूला बन जाएगा summation of F I U की power four upon summation of F I और यहाँ पर आ जाएगा टू की पावर फोर। सारी वैल्यू मैं ऑलरेडी फाइंड आउट कर चुकी हूँ, बस मैं वैल्यू पुट कर रही हूँ और mu one dash mu two dash हम फाइंड आउट करने जा रहे हैं। तो mu one dash this is equals to summation of F I into U. तो summation of F I into U का मैं आपको सम दिखाती हूँ। ये मेरे पास है बारह, दिस इज़ ट्वेल्व, तो ये मैंने वैल्यू पुट करी ट्वेल्व डिवाइडेड बाय, अब आपको चाहिए summation of F I. Summation of F I आपको दिखाती हूँ कि इस कॉलम का जो सम था, इस कॉलम का सम है आपके पास हंड्रेड, तो आपने यहाँ डिवाइड कर दिया हंड्रेड और मल्टीप्लाई कर दिया टू से। तो जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंप्लीफाई करके वैल्यू आ जाएगी आपके पास पॉइंट का टू फोर। ये आपके पास वैल्यू आ गई mu one dash. This is first raw moment निकल आया। अब हम निकाल रहे हैं म्यू टू डैश। फॉर्मूला आपने बनाया हुआ है summation of F I U का square divided by summation of F I और यहाँ मल्टीप्लाई कर रहे हैं फोर से, तो एफ यू का स्क्वायर, एफ यू स्क्वायर ये रहा आपके पास कॉलम और इस कॉलम का जो सम है वो है वन सिक्सटी फोर को डिवाइड करेंगे हंड्रेड से, तो वैल्यू आपके पास आ गई one sixty four divided by hundred और मल्टीप्लाई आपने इसको कर दिया फोर से, तो ये वैल्यू आपके पास आ जाएगी six point five six. This is mu two dash this. अब हम निकाल रहे हैं म्यू थ्री डैश, तो म्यू थ्री डैश में जो रोल है वो summation F I U cube upon summation of F I into two का क्यूब, टू का क्यूब आपके पास हो गया एट, तो summation of F I U cube ये आपको दिखाती हूँ, summation of F I U cube, तो इस कॉलम का जो सम आ रहा था वो था वन फोर्टी फोर, तो वन फोर्टी फोर को हंड्रेड से डिवाइड कर दें, one forty four divided by hundred into eight, ये वैल्यू बन जाती है eleven point five two. Now mu four dash, this is summation of F I U की power four of summation of F I into this is sixteen, two की पावर फोर, तो summation of F I U की पावर फोर, ये जो आपके पास सम है इस कॉलम का सम देखिए, इस कॉलम का जो सम आपके पास आ रहा है ये सम है one one zero zero, hundred से डिवाइड करेंगे तो this is one one zero zero divided by hundred into sixteen, तो वैल्यू आपके पास आ जाएगी वन सेवेंटी सिक्स। तो इस तरीके से आपने total four moments find out कर लिए, जिसका मैं आंसर लिख रही हूँ। म्यू वन डैश मुझे मिल गया point two four, mu two dash मुझे आंसर मिल गया है six point five six, mu three dash मेरे पास आंसर है इलेवन पॉइंट फाइव टू और म्यू फोर डैश इसका आंसर है वन सेवेंटी सिक्स। इतना काम आप कर चुके हैं इस क्वेश्चन में, और लेकिन इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था।
इस क्वेश्चन में पूछे गए हैं सेंट्रल मोमेंट, मीनिंग इसकी हेल्प से मुझे म्यू आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। म्यू आर की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम यूज़ करने जा रहे हैं रिलेशंस। तो हम रिलेशंस का यूज़ करते हैं, relation between mu R and mu R dash. तो अगर आपने इससे पहले की वीडियो नहीं देखी है रिलेशन के कॉरस्पॉन्डिंग तो वीडियो नंबर टू देखिए जो लेक्चर नंबर टू है। म्यू वन हम सब जानते हैं म्यू वन ज़ीरो होता है, डायरेक्टली लिख लिया mu one is zero. Mu two अगर निकालना है तो ये बन गया म्यू टू डैश माइनस का म्यू वन डैश का square. Mu two dash already मेरे पास है सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स माइनस का mu one dash point two four का होल स्क्वायर। इसे आप कैलकुलेट कर लें तो वैल्यू आपके पास आ जाएगी six point five, this is zero two four. Now आपको निकालना है म्यू थ्री, फिर से रिलेशन का यूज़ करेंगे, म्यू थ्री डैश माइनस का three mu two dash mu one dash और प्लस का टू म्यू वन डैश का होल क्यूब। वैल्यू मैं इसमें फिर से पुट कर रही हूँ। म्यू थ्री डैश हमारे पास ऑलरेडी है इलेवन पॉइंट फाइव टू माइनस का थ्री म्यू टू डैश ये आपके पास है six point five six mu one dash point two four है प्लस का टू पॉइंट टू फोर का होल क्यूब। कैलकुलेटर की हेल्प से इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर लें, this is six point eight two four four. ये वैल्यू आपके पास आ गई म्यू थ्री। तो ये म्यू थ्री की वैल्यू, तो यहाँ से mu three is six point eight two four four और this is mu two. So next हम फाइंड आउट करते हैं यू फोर। अब अगर मुझे यू फोर निकालना है तो मैंने फिर से रिलेशन का यूज़ किया, यू फोर डैश माइनस का four U three dash U one dash plus आगे आपके पास ये आ जाएगा six mu two dash mu one dash का स्क्वायर और नेक्स्ट वैल्यू आ जाएगी माइनस का थ्री म्यू वन डैश की पावर फोर। तो देखिए मेरे पास ये सारी वैल्यूज़ हैं म्यू फोर डैश, तो म्यू फोर डैश मेरे पास है वन सेवेंटी सिक्स, मैंने ये वैल्यू इसमें पुट करी, दिस इज़ वन सेवेंटी सिक्स माइनस का फोर म्यू थ्री डैश, तो म्यू थ्री डैश मेरे पास है इलेवन पॉइंट फाइव टू, तो this is eleven point five two and mu one dash, mu one dash है मेरे पास point two four, this is point two four plus का six mu two dash, mu two dash आपके पास है six point five six, this is six point five six, mu one dash point two four का होल स्क्वायर माइनस का थ्री पॉइंट टू फोर की पावर फोर। कैलकुलेटर से आप इसकी वैल्यू इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं, one sixty seven point one nine seven nine. ये मेरे पास वैल्यू आ गई म्यू फोर। तो देखिए जब हमने इस क्वेश्चन को निकाला तो इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया था, क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था Central moments, तो हमने सेंट्रल Moments कैलकुलेट कर लिए। तो सेंट्रल Moments की वैल्यू अगर आप देखें तो म्यू वन आपके पास आ गया ज़ीरो, म्यू टू आपके पास six point five zero two four, mu three आपके पास ये वैल्यू है और म्यू फोर आ गया दिस। तो सेंट्रल मोमेंट हम फाइंड आउट कर चुके हैं। अब क्वेश्चन में क्वेश्चन का सेकंड पार्ट आपसे पूछा गया है। तो सेकंड पार्ट में आपके पास है कैलकुलेट Kurtosis. तो Kurtosis मतलब हम बीटा टू निकालने जा रहे हैं, तो बीटा टू का फॉर्मूला यूज़ करते हैं। So for Kurtosis beta two, beta two आपके पास होता है mu four upon mu two का स्क्वायर। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग <coughs> म्यू फोर है one sixty seven point one nine seven nine upon mu two. तो देखिए म्यू टू हम निकाल चुके हैं six point five zero two four, तो हमने वैल्यू रखी six point five zero two four का होल स्क्वायर। तो ये वैल्यू बाय यूजिंग कैलकुलेटर मेरे पास वैल्यू आ जाती है three point nine five four four. तो हमें क्या देखना होता है, this is greater than three. इसका मीनिंग एक रिजल्ट आ गया कि बीटा टू ग्रेटर देन थ्री है। इसी तरीके से हम एक कोफिशिएंट और निकालते हैं गामा टू। गामा टू मेरे पास आता है बीटा टू माइनस थ्री, तो हम किसी की भी हेल्प से देख लेते हैं। बीटा टू अगर three point nine five four four minus three है तो ये ऑब्वियसली ग्रेटर देन ज़ीरो होगा। तो रिजल्ट मेरे पास क्या बना, beta two greater than three, gamma two is greater than zero. तो ये क्या बताता है, कैसा डेटा है मेरे पास। ये जो Kurtosis है दिस इज़ लैप्टोकुर्टिक। लैप्टोकुर्टिक मतलब हाईली पिक्ड डेटा होगा, क्योंकि, अ, जो लैप्टोकुर्टिक का रिजल्ट आता है बीटा टू ग्रेटर देन थ्री आता है, तो Kurtosis का टाइप है इट्स अ लैप्टोकुर्टिक। तो आई थिंक ये क्वेश्चन लेने का सिर्फ इतना पर्पस था कि आप इस क्वेश्चन की हेल्प से ये जान सकें कि जो मेरे पास सेंट्रल मोमेंट मुझे कहा गया था निकालने के लिए, एक तरीका था सेंट्रल मोमेंट कि मैं मीन से कैलकुलेशन करूं, लेकिन अगर कभी-कभी मीन हमारा पॉइंट में आ जाता है तो पॉइंट में कैलकुलेशन करना थोड़ा टफ हो जाता है। तो इसलिए हमने सारे कैलकुलेशन रॉ मोमेंट से करे। और रॉ मोमेंट में भी एक तरीका आपको बताया कि यहाँ जो कॉलम मेरे पास आया था, इस कॉलम को अगर हम टू से डिवाइड कर लें तो कैलकुलेशन और सिंपल हो गई। तो ये सिर्फ तरीका मैंने इसलिए लिया जिससे कि कैलकुलेशन को हम सिंपल कर सकें। तो आप इस तरीके से क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। Thank you so much. मैं यहाँ पर आपको एक प्रैक्टिस क्वेश्चन दे रही हूँ, तो प्रैक्टिस क्वेश्चन में आप ट्राई करिएगा। और क्वेश्चन है मेरे पास find Skewness and Kurtosis for the following data. और डेटा मेरे पास है this is height and frequency. Height यहाँ पर गिवन है, फर्स्ट है one forty four point five to one forty nine point five, एक क्लास इंटरवल है, frequency is two. Second one forty nine point five to one fifty four point five and frequency is four. Next है one fifty four point five to one fifty nine point five and frequency is thirteen. Next class interval है one fifty nine point five to one sixty four point five and class frequency is thirty one. One sixty four point five to one sixty nine point five and class frequency is thirty two. Next मेरे पास फ्रीक्वेंसी है one sixty nine point five to one seventy four point five and frequency is fifteen and one seventy four point five to one seventy nine point five and frequency is three. तो आपको फाइंड आउट करना है Skewness एंड Kurtosis, और या फिर हम इस क्वेश्चन को ऐसे भी दे, दे सकते थे कि comment on the nature of the following distribution. तो अगर आपको नेचर बताना है डिस्ट्रीब्यूशन का तो इसका मीनिंग आपको Skewness and Kurtosis find out करना होगा। तो आप इसको क्वेश्चन को कैसे भी कर सकते हैं, आपकी चॉइस है कि आप सेंट्रल मोमेंट डायरेक्टली निकालें या फिर आप रॉ मोमेंट से करें, ये आपकी चॉइस कि आप इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। इसके जो आंसर्स आपको मिलेंगे, Skewness का जो आंसर आएगा coefficient gamma one, gamma one आपको मिलेगा माइनस का point three eight three four, ये आपका आंसर आना चाहिए। और Kurtosis का कोफिशिएंट बीटा टू, ये वैल्यू आपको मिलेगी थ्री पॉइंट टू फाइव। इसका meaning three point two five answer is leptokurtic होगा एंड निगेटिव में मिल रहा है तो डेटा आपका निगेटिवली स्क्यूड डेटा होगा। तो ये आपके पास आंसर है, तो इस क्वेश्चन को ट्राई ज़रूर करिएगा। ये टू थाउजेंड इलेवन में आया क्वेश्चन है, तो आंसर को ट्राई करें, क्वेश्चन को ट्राई करें।